अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आप लोगों का रिज़ल्ट आने वाला है तो मैंने सोचा है कि आप लोगों को एडवांस में एक वीडियो बना के दे दूँ, क्योंकि मुझे पता है कि रिज़ल्ट आने के बाद आप लोगों ने यही चीज़ देखनी है कि cgpa क्या होता है, effective cgpa क्या होता है और smester cgpa क्या होता है, उसके बाद क्रेडिट हावर्स क्या होते हैं। तो बेटा इस वीडियो में आप लोगों को ईच एंड एवरीथिंग एक्सप्लेन करूंगा। आप लोगों का रिजल्ट जब आएगा तो आप लोगों ने ये ग्रेड बुक पे क्लिक करना है, आप लोगों का रिजल्ट जो है वो ग्रेड बुक के ऊपर शो हो जाएगा। उसमें आप लोगों का सबसे पहले cgpa update होगा, ठीक है, रात को cgpa update हो जाता है, यानी कि पहले cgpa update होता है, उसके बाद जो है वो एक एक करके जो है वो आप लोगों का रिजल्ट भी अनाउंस हो जाता है। अब यहाँ पे हम बात करेंगे जी, सबसे पहले हम बात करेंगे, ठीक है, क्रेडिट हावर्स पे। किस पे बात करेंगे जी? क्रेडिट हावर्स पे, जिनका फर्स्ट सेमेस्टर है, जिनके पांच सब्जेक्ट हैं, ठीक है। यहाँ पे थोड़ा सा पहले आप लोगों को समझा देता हूँ, एक चीज़ समझा देता हूँ। यहाँ पे मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, यहाँ पे मैं कहता हूँ जी आप लोगों के पांच सब्जेक्ट हैं, आपके पांच सब्जेक्ट हैं, हर सब्जेक्ट के तीन क्रेडिट आवर होते हैं, हर सब्जेक्ट के क्या होते हैं? तीन। तो तीन को पाँच से ज़रब दो, तो टोटल आप लोगों के क्रेडिट आवर्स कितने हो गए? पंद्रह। जब आप लोगों का रिजल्ट आएगा ना तो आप लोगों के क्रेडिट आवर्स आएंगे। जिस बच्चे के क्रेडिट आवर, अगर आपका पहला सेमेस्टर, अगर आपके छः सब्जेक्ट हैं तो आपके क्रेडिट आवर्स बनेंगे अट्ठारह। जिस लिखा होगा, यहाँ पे मैं आप लोगों को बताता हूँ, ये लिखा हुआ है, ये ये लिखा हुआ है क्रेडिट अर्नड, ठीक है, यहाँ पे लिखा होगा क्रेडिट अर्नड जब आप लोगों का रिजल्ट आएगा। अगर यहाँ पे आप लोगों के पांच सब्जेक्ट हैं, ये तो वैसे डेमो मैंने खोला हुआ है ना, अगर यहाँ पे लिखा है पंद्रह तो इसका मतलब आप सब में पास हैं। अगर यहाँ पे लिखा हुआ आए बारह, it means आप एक में सप्ली है आपकी। अगर यहाँ पे लिखा हुआ है नौ, it means आप लोगों की दो सप्लियाँ हैं। अगर यहाँ पे लिखा हुआ है छः, तो it means आप लोगों की तीन सप्लियाँ हैं। अल्लाह ना करे ऐसा हो, मैं जस्ट आप लोगों को समझाने के लिए कह रहा हूँ कि अगर आप लोगों के पांच सब्जेक्ट हैं तो अगर लिखा हुआ है credit earned fifteen, it means आप लोग फुल पास हो। अगर इसमें से तीन कम है, छः कम है, जितने कम होते जाएंगे उतने समझ लें कि आप लोगों की उतनी सप्लियाँ हैं। अगर आप लोगों के छः सब्जेक्ट हैं तो आप लोगों के क्रेडिट आवर कितने होने चाहिए? क्रेडिट अर्नड अट्ठारह। अगर पंद्रह लिखा हुआ है तो आप लोगों की एक सप्ली होगी तभी पंद्रह लिखा हुआ है। ये हो गया जी क्रेडिट आवर्स। होप सो आप लोगों को समझ आ गई होगी। अब बात करते हैं cgpa की, ठीक है जी। अब मैं चलता हूँ cgpa की तरफ, इनको भी मैं साफ़ कर देता हूँ जी। तो ये आ गया हमारा cgpa। सबसे पहले मैं बात करता हूँ smester cgpa की। इसका मतलब ये होगा कि आप लोगों का जो भी सेमेस्टर चल रहा है, अगर फर्स्ट चल रहा है तो सिर्फ फर्स्ट का cgpa यहाँ पे आएगा। फॉर एग्जांपल थ्री पॉइंट टेन आ गया। अगर आप लोगों को सेकंड चल रहा है तो जो सेकंड सेमेस्टर का cgpa आएगा ना वो यहाँ पे काउंट होगा। उसके बाद होता है cgpa and effective cgpa। ये जब आप लोगों का रिजल्ट आएगा ना तो कुछ लोगों का ये सेम होगा cgpa।
और दूसरा होता है effective cgpa। ये गौर से समझिएगा। अगर ये आप लोगों का सेम है, अगर ये आप लोगों का सेम है, it means आप लोग फुल पास हो, it means आप फुल पास हो। वैसे यहाँ पे थोड़ा सा आप लोगों को बता देता हूँ कि फॉर एग्जांपल आप लोगों का पहला सेमेस्टर है, आप लोगों के पांच सब्जेक्ट्स थे, अगर आप लोगों के पांच पास हैं तो ये क्या होगा, दोनों सेम होंगे। अगर आप लोगों के पांच सब्जेक्ट हैं तो आप लोग चार पास हो और एक में फेल हो, तो आप लोगों का cgpa और होगा। फॉर एग्जांपल यहाँ पे लिखा होगा 2.5 और effective cgpa हो सकता है लिखा हो 3। तो effective cgpa वो होता है जिसमें फेल वाले निकाल कर सिर्फ इन चार का cgpa लिखा जाएगा। समझ आ रही है बात? इन चारों में आप पास हो तो इन चारों का जो cgpa बनेगा ना वो यहाँ पे इफेक्टिव होगा, और जो cgpa होगा ना वो होगा जी चारों का भी और इस फेल वाले एक सब्जेक्ट का। फॉर एग्जांपल इन चारों में आप लोग के नंबर आ गए जी, फॉर एग्जांपल जी 50 वाला पास होता है ना, तो आप लोग के 200 नंबर आ गए और इसमें से नंबर थे आपके 25, तो टोटल कितने हो गए 225। 225 की एवरेज यहाँ पे जब करेंगे तो वो cgpa थोड़ा सा कम बनेगा। तो ये होता है फेल वाले सब्जेक्ट को डाल के। और effective cgpa कौन सा होता है जिसमें फेल वाले सब्जेक्ट को निकाल के जितने सब्जेक्ट में आप पास होते हो ना तो उनकी परसेंटेज निकाली जाती है। तो इसलिए effective cgpa ज़्यादा होता है और cgpa कम होता है। मैं दोबारा से आप लोगों को समझा देता हूँ कि अगर आप लोगों का cgpa, पहले तो आप लोगों का cgpa update होगा ना, अगर ये दोनों इक्वल हैं और यहाँ पे अगर आपके पांच सब्जेक्ट थे तो यहाँ क्रेडिट अर्न जो है वो 15 ही लिखे हुए, तो it means आप फुल पास हो, ठीक हो गया। और यहाँ पे अगर आप लोगों के पांच सब्जेक्ट थे और credit houra 12 लिखे हुए हैं तो it means एक में आप उड़ गए हो। और यहाँ पे cgpa भी आपका डिफरेंट होगा, cgpa same है तो it means आप फुल पास हो। तो ये था जी इनका फ़र्क। होप सो आप लोगों को समझ आ गया होगा। इसके हवाले से अगर कोई भी और क्वेश्चन है तो लाजमी पूछिएगा, आ, उस हवाले से भी मैं आप लोगों को प्रॉपर गाइड कर दूंगा, यानी कि प्रॉपर और भी अगर कोई चीज़ है तो मैं वो समझा दूंगा। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को समझ आ गया होगा। यार वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर करना और बाकी अपने तमाम स्टूडेंट्स तक पहुंचा देना ताकि उनको पता चल सके कि ये cgpa का चक्कर यहाँ पे क्या होता है। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।